ये दोस्तों आपका Ek Nazar Krishi चैनल में स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आपको फिर से एक बार ले चलते हैं कीवी के खेत में और दिखाते हैं हम आपको कीवी का बगीचा। वैसे तो हम बहुत बार दिखा चुके हैं, लेकिन आज कुछ ज़्यादा खास बताएंगे हम आपको। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें और वीडियो को एंड तक देखें। तो देखिए दोस्तों, आज मौसम बिल्कुल साफ है और ये पहाड़ों की सीनरी है। और अब हम आपको कीवी का ये दिखाते हैं कि कीवी में धूप का क्या असर पड़ रहा है कीवी के ऊपर और कीवी के पौधे इस टाइम अपना क्या नज़ारा दिखा रहे हैं, इसको भी हम दिखाते हैं आपको। तो ये देखिए अब तो अब ये देखिए आपको हम ये दिखाते हैं यहाँ से कि इस टाइम ये पौधा कैसा है। और ये देखिए अब यहाँ से हम चलते हैं इधर को, हम क्योंकि इसको ऊंचाई से दिखा रहे हैं हम, इसमें आप खुद ही अनुमान लगा सकते हैं कि ये इसमें क्या फ़र्क आया है और इस धूप से जो है कितना जो है पौधे के ऊपर प्रभाव पड़ा है और इस टाइम इस पर में किस चीज़ की ज़्यादा आवश्यकता है, तो ये भी आप हमें अवश्य बताएं। तो ये देखिए पौधा, अब पहले तो हम आपको स्पेशल दिखा लेते हैं आपको ये सारे पौधे जहाँ तक आगे जो है सामने, ये देखिए ये चला गया यहाँ तक, क्योंकि थोड़ा हम इसे ऊपर से दिखा रहे हैं। अब आपको हमने बड़ा खेत दिखाया, तो ये आपको कैसे लगा ये भी हमें अवश्य बताएं। लाइक कमेंट में ज़रूर हमें बताएं कि आपको ये किस ढंग से लगा। अब हम आपको छोटा खेत दिखाते हैं, इसके साथ में दिखाएंगे हम बराबर। तो ये देखिए, सबसे पहले हम आपको यहाँ से दिखाते हैं कि इस पौधे को भी देखिए, ये जो पौधा है अब आगे तक देखिए आप, ये आगे तक सामने दिखा दिया हमने। अब हम आपको तीसरा खेत दिखाते हैं। ये देखिए तीसरा खेत, इसमें भी देखिए आप पौधे। बाकी फ़र्क तो आप स्वयं ही निकालेंगे कि इसमें क्या फ़र्क है। तो ये हमने आपको तीन, दो खेत दिखा दिए, तीसरा भी दिखा दिया हमने, शुरू में ही दिखा दिया था हमने आपको। लेकिन अब इसमें हम एक बार से आपको फिर दिखाते हैं। अब हम यहाँ से ही चलते हैं बैक। ये देखिए, यहाँ पे देखिए कितना रंग बदल चुका है। और यहाँ से आते आते ही इस पौधे को भी देखिए, पत्ते। अब चलो हमने ये दिखा दिया आपको, हम ये भी बता देते हैं आपको कि ये पत्ते जो उलट रहे हैं, इसके उल्टे हुए हैं, सफ़ेद सफ़ेद आपको ज़रूर दिखाई दे रहा है ये। ये देखिए, और ये आगे खेत, एक एक टहनी नज़र आ रही है और पत्ते इसके टोटल मुरझाए गए हैं। ये किस लिए मुरझाए हैं? क्योंकि इसमें शाम को हमने पानी नहीं लगाया। शाम को इसमें पानी लगना था, लेकिन शाम को हम किसी कारणवश जो है हम पानी नहीं लगा पाए, इसलिए इसमें जो है आज ये पूरा मतलब खेत जो है मुरझाया है। इसको बचाने के लिए हमारे पास पानी बहुत कम है, क्योंकि इसको बचाने के लिए हमारे पास पानी जो है हर तीसरे दिन तो अवश्य देना ही पड़ेगा, चाहे जो मर्ज़ी हो जाए, तब भी ये जो है तब पौधा बचेगा इस ढंग से, जैसे कि हमने ये ये पौधे हैं। अब ये देखिए और निचला देख दिखने में तो एक सारा ही ऐसा लगता है कि बिल्कुल सही हरा है, लेकिन इसमें बीच में जो है निचला खेत जो है सारे में इसमें एक लाइन तो साफ झलक रही है कि इसमें किस ढंग से पौधे सूख रहे हैं और ये कितना हरा है, ये देखिए। तो इसमें सिर्फ क्या है, यहाँ से भी हम आपको दिखा सकते हैं, क्योंकि इसमें कीवी, ये देखिए इस वक्त कीवी यहाँ से सामने दिखाई दे रही है, हम जबकि हम पचास फुट दूर है, लेकिन यहाँ से कीवी दिखाई दे रही है। क्यों दिखा दे, दे रही है ये? क्योंकि ये पत्ते सारे मुरझा चुके हैं। अब जब हम इसमें सिंचाई करेंगे तब इसमें कहीं जान आएगी और फिर हमारा पौधा वैसे ही हरा हो जाएगा। लेकिन ये गर्मी के जो है ये एक महीना जो है इसमें निकालना बहुत मुश्किल की बात है। तो आप भी तभी कीवी का बगीचा लगाएँ जब अगर आपके पास पानी हो तब, अगर पानी नहीं है तो आपका बगीचा भी कामयाब नहीं हो सकता है।
इसलिए kiwi का बगीचा सोच समझ कर लगाएँ। अगर पानी आपके पास कम है तो पौधे भी आप चाहे दस पौधे लगा लो, लेकिन दस पौधे में ही जो है आपका पानी हो जाए तो दस पौधे भी आपके जो है कम से कम जो है तीस से पैंतीस क्विंटल माल निकालेगा। लेकिन दस पौधे में सिर्फ़ एक मेल लगना चाहिए, एक मेल से ज़्यादा नहीं लगाएँ इसमें, क्योंकि नौ फीमेल और एक मेल, बीस सेंटर में मेल लगाएँ। तो thank you दोस्तों, बने रहिए आप हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए इस चैनल को, सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और आगे शेयर भी करें। धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो के साथ।